Hello dear students, so welcome to my channel Academy Villa and I am Ashutosh Kumar. Let's begin the class. So आज की इस वीडियो में हम class 9th जो panorama की बुक है उसका जो चैप्टर नंबर 4 है जिसका नाम too many people too few trees, जिसको मोती निशानी ने लिखा है, उसको हम पढ़ेंगे, है ना। तो पहले ये बता दें इस जो चैप्टर का नाम है इससे क्या भावार्थ है, इसका भावार्थ क्या है और ये क्या कहना चाह रहा है वो हम जानते हैं। देखिए, टू मेनी का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, है ना, और टू फ्यू मतलब बहुत कम। तो too many people too few trees मतलब ये जो लेखक है मोती निशानी, ये इस बात पे चोट करना चाहते हैं कि लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है और पेड़ों की संख्या घटती जा रही है। इसी दो चीज़ों पे यहाँ पे डिस्कशन होगा और मोती निशानी ने कैसे इसको अपने चैप्टर में, अपने एक ऐसे में प्रस्तुत किया है वो हम देखते हैं। देखिए, Moti Nishani, a teacher at Wayne State University, USA, is an interdisciplinarian holding degrees in genetics, philosophy and psychology. देखिए, मोती निशानी जो कि हैं एक पेशे से टीचर हैं, शिक्षक हैं, कहाँ पे? वेन स्टेट यूनिवर्सिटी जो कि यूएसए में है। और वो हैं क्या, साथ में टीचर तो हैं, साथ ही साथ ही इज़ एन इंटरडिसिप्लिनरियन। अच्छा, इंटरडिसिप्लिनरियन का मतलब होता है वो इंसान जो बहुत सारे विषयों में एक अपनी डिग्री ले रखी है, मतलब बहुत सारी डिग्री ले रखी है। उनको हम ये भी कह सकते हैं कि इंटरडिसिप्लिनरियन का मतलब एग्जैक्ट जो होता है उसका मतलब होता है बहुविषयक, है ना, बहुत सारे विषयों में जानकारी रखने वाले को इंटरडिसिप्लिनरियन बोलते हैं, ठीक है। तो वो इंटरडिसिप्लिनरियन थे और उन्होंने किस किस चीज़ में डिग्री, डिग्री होल्ड कर रखी थी? जेनेटिक्स, इसको हम बोलते हैं अनुवांशिक, यानी कि उत्पत्ति कैसे हुई उससे रिलेटेड की चीज़ों के बारे में जानने वाले को जेनेटिक्स की पढ़ाई बोलते हैं, डिग्री बोलते हैं। फिलॉसफी, यानी कि फिलॉसफी का मतलब होता है जो धारणाएं होते हैं, सिद्धांत होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ने के लिए फिलॉसफी की स्टडी की जाती है। और साइकोलॉजी यानी कि मनोविज्ञान, है ना। अब देखिए, इन सब चीज़ों में उन्होंने डिग्री हासिल कर रखी थी। He has several publications in genetics. अब देखिए, उन्होंने बहुत सारी बुक्स भी लिखी थी जेनेटिक्स के फील्ड में, जो कि आपने देख लिया अनुवांशिक। इकोलॉजी, इकोलॉजी का मतलब होता है पर्यावरण के फील्ड में। पॉलिटिक्स के बारे में, यानी कि जो भी आपका पॉलिटिक्स यानी कि राजनीति के संदर्भ में उन्होंने बुक लिखी है। साइंस यानी कि विज्ञान के क्षेत्र में, एजुकेशन यानी कि पढ़ाई के क्षेत्र में, एंड लैंग्वेज इंस्ट्रक्शन और जो विषयों के, जो भाषाएं हैं उनके रिगार्डिंग उन्होंने बुक्स पब्लिश करी हैं। हिज एसे यानी कि जो लेख है, ये जो लेख लिखने लिखी है उन्होंने उन्होंने His essay below, जो नीचे उन्होंने ऐसे लिखी है, वो प्रोवाइड करेगा आपको a brief introduction to the twin problem, twin मतलब जुड़वा, problem of over population and deforestation, है ना। ये जो उन्होंने लेख नीचे लिखा है वो दो बात, दो विषयों पे, दो मुद्दों पे बात करेगा, दो समस्याओं पे उन्होंने ऐसे एक साथ ही लिखा है, जिस जो कि है पहला मुद्दा है ओवर पॉपुलेशन। इसका मतलब होता है कि जब संख्या बहुत सं-, बहुत बढ़ जाती है, जिसको हम बोलते हैं अतिक्रम, अतिक्रमी आबादाई बोलते हैं, आबादी। जैसे कि एग्जैक्ट बोला जाए तो पॉपुलेशन का ज़्यादा हो जाना, है ना, जब जनसंख्या ज़्यादा बढ़ जाती है तो उसको ओवर पॉपुलेशन बोलते हैं। एंड डिफॉरेस्टेशन यानी कि पेड़ों की कटाई, है ना। तो इन दोनों चीज़ों के संदर्भ में, इन दोनों के संदर्भ में उन्होंने एक ऐसे लिखा है कंबाइंड फॉर्म में। चलिए यहाँ लिखा है work in small group and discuss the relation between population and pollution, है ना। You may include this points in your discussion. अब ये कह रहा है कि बच्चों को बोल रहा है कि आप छोटे छोटे ग्रुप बनाएं और इस बातों पर डिस्कस करें, क्या क्या बातें हैं पॉपुलेशन और पॉल्यूशन, यानी कि जो जनसंख्या है और जो पॉल्यूशन है उस पर डिस्कशन करें और कुछ पॉइंटों को उसमें रखें। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन क्या होता है, यानी कि एक्सप्लोजन का मतलब था बहुत तेज़ी से वृद्धि होना। जब आप डिस्कशन कर रहे हो उस दौरान आपको क्या करना है, जो जनसंख्या की वृद्धि है इतनी तेज़ी से बढ़ रही है उस बातों पे आप बात छेड़े। Its effect on the development of the country, अगर मान लीजिए अगर पॉपुलेशन बढ़ रहा है तो इसकी वजह से देश में क्या विकास हो रहा है उसके बारे में बात करें। मोर पीपल मोर लैंड, यानी कि अगर आपको लगता है कि पॉपुलेशन एक्सप्लोजन पे आप बात कर रहे हैं तो अगर ज़्यादा लोग रहेंगे तो ज़्यादा ज़मीन होगी, ऐसा कुछ सोचिए, इसके इस बात पे भी डिस्कशन करें। डिफॉरेस्टेशन से क्या हो रहा है, पेड़ों की कटाई की वजह से क्या हो रहा है, इस बातों को भी अपने पॉइंट, अपने डिस्कशन की टॉपिक्स में शामिल करें। चलिए आगे पढ़ते हैं जो ऐसे इन्होंने लिखा है मोती निशानी ने। चलिए, human population have always been in flux for the simple reason that every day some people die while others are born. Flux का मतलब होता है कि निरंतर बदलाव। मतलब कहने का मतलब इनके, इनका कहना क्या चाहते हैं ये कि जो मानव स-, जो पॉपुलेशन है यानी कि मानव जनसंख्या है वो हमेशा से ही घटते बढ़ते रहती है, है ना, निरंतर बढ़ते घटते बढ़ते रहती है। उसका सिंपल सा रीज़न क्या है कि रोज़ जो लोग मरते हैं या फिर कुछ लोग जन्म लेते हैं, तो जाहिर सी बात है कुछ लोग मर रहे हैं, कुछ लोग जन्म ले रहे हैं। इस वजह से क्या हो रहा है कि पॉपुलेशन जो जनसंख्या है वो निरंतर घट बढ़ रही है, बढ़ रही है। अब देखिए, throughout most of human existence the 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 number of birth was slightly higher than the number of deaths. देखा जाए तो देखिए इसका मतलब है कि प्रायः ऐसा होता है कि जहाँ पे मानव की एग्जिस्टेंस है, है ना, जो मानव की जहाँ मानव का अस्तित्व है वहाँ पे ऐसा अक्सर होता है कि जो नंबर ऑफ बर्थ्स है, यानी कि जो आप कह सकते हैं जन्म दर है, है ना, मानव का जो जन्म दर है वो slightly higher than the number of death, जो मानव की मृत्यु दर है उससे कई थोड़ा सा ज़्यादा ही होती है, है ना। यानी कि जो number of person, number of birth rate जो है वो थोड़ा ज़्यादा है मृत्यु के तुलना में, ठीक है। फिर यहाँ लिखा है consequently world population grew at a very slow rate, मतलब परिणाम स्वरूप ऐसा हुआ कि दुनिया की जो जनसंख्या थी वो बहुत धीमी गति से बढ़ी, है ना। अब देखिए आगे क्या लिखा है, a few hundred years ago however the situation began to change. मतलब इसका मतलब है कुछ सैकड़ों वर्ष पहले हुआ क्या कि जो सिचुएशन थी, जो परिस्थिति थी वो बदलने लगी। कैसे बदली भाई, अब देखते हैं। Specially in the industrial industrialised world, यानी कि परिस्थितियाँ बदलने तो लगी, स्पेशली किसके वजह से हुई, जो औद्योगिकरण जो दुनिया में हो रही थी इस वजह से वहाँ पे परिस्थितियाँ बदलने लगी। With advances in nutrition, sanitation and health, people live longer and more of them reach reproductive age. देखिए क्या हुआ कि जैसे जैसे क्या हुआ ना, एडवांसमेंट शुरू हुई, यानी कि क्या कि इन सब चीज़ों में एडवांस होना शुरू हो गई दुनिया, यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं एडवांस यानी कि विकास हुआ किन सब क्षेत्रों में, जैसे कि न्यूट्रिशन है ना, खान पान हो गया, सैनिटेशन सफाई के क्षेत्र में, और हेल्थ यानी कि आपके स्वास्थ्य संबंधी क्षेत्रों में जैसे ही बढ़ोतरी होने लगी, इससे क्या हुआ कि पीपल लिव लॉन्गर, अब लोग ज़्यादा दिनों तक रहने लगे, मतलब जिंदा जीवित रहने लगे, and more of them reach reproductive age, यानी कि क्या हुआ वो उस एज तक पहुंचने लगे जब जहाँ पे वो लोग प्रजनन की एज में आ जाते हैं, है ना, ताकि वो प्रजनन करें, है ना, तो उन उस एज तक वो पहुंचने लगे। किसके वजह से हुआ ये सारी चीज़ें हुई एडवांसमेंट की वजह से, है ना, सारी चीज़ों में न्यूट्रिशन में एडवांसमेंट हो गया, इस वजह से सिनेरियो चेंज होने लगा, परिदृश्य चेंज होने लगा। अब देखिए, thus for the first time in our species existence, the balance between the number of death and births has been significantly disturbed. और इसी वजह से क्या हुआ, पहली बार हमारे जो प्रजाति में मानव एग्जिस्टेंस यानी कि मानव का हम कह सकते हैं अस्तित्व, हमारा जो अस्तित्व था उसमें क्या बदलाव हुआ पहली बार कि जो बैलेंस था, है ना, वो बैलेंस बिगड़ने लगा। क्यों, किस चीज़ का बैलेंस था, डेथ और बर्थ रेट पहले हम देख रहे थे ना कि वो बहुत ही घटता बढ़ता रहता था, लेकिन अभी क्या हुआ जिस वजह से कि लोग ज़्यादा दिन तक जीवित रहने लगे, इस वजह से क्या हुआ जो बैलेंस था, जो संतुलन था मृत्यु और जन्म दर के बीच में, वो बहुत सिग्निफिकेंटली डिस्टर्ब हुआ, है ना।
अब देखते हैं, consequently during the last three centuries और so the global human population has been rapidly going up. तो इसका मतलब है कि परिणाम स्वरूप हुआ क्या, जो पिछली तीन शताब्दियां हैं, तीन सौ साल जो हैं, उस दौरान जो वैश्विक जो ह्यूमन पॉपुलेशन यानी कि मानव का जो जनसंख्या है वो बहुत तेज़ी से बढ़ा है, है ना। Every year in fact the world's population grows by more than eighty million people, है ना। मतलब वास्तव में देखा जाए तो हर साल जो दुनिया की पॉपुलेशन है यानी कि जनसंख्या है आठ करोड़ के आठ करोड़ के साथ हर साल बढ़ती है। मतलब हर साल आठ करोड़ लोग नए हो जाते, नए जन्म ले लेते हैं। इससे हमारी पॉपुलेशन बढ़ती ही जाती है, आंकड़े जो हैं बढ़ते ही जा रहे हैं, ठीक है। आगे क्या लिखा है, it is for instance sobering to recall that for every eleven human being alive now only one was alive in the year nineteen fifty. तो इसका मतलब है कि उदाहरण के तौर पर हम ये याद कर सकते हैं कि उन्नीस सौ पचास ईस्वी में जो था ना कि ग्यारह इंसानों पर एक ही इंसान जीवित बचता था। तो हम तुलना कर सकते हैं कि कैसे आज के डेट में ये चीज़ें चेंज हो रही हैं, है ना। चलिए अब दूसरे नंबर टॉपिक पे पढ़ते हैं। On first sight it may appear that when it comes to something as valuable as a human being, the more we have the better off we are. देखिए इसका मतलब है कि पहले ऑन फर्स्ट साइट अगर हम देखते हैं किसी एक पहली दृष्टि से, पहली दृष्टि से हम अगर देखें तो हमें क्या दिखता है, when it comes to something as valuable, मतलब मानव दृष्टि से अगर देखा जाए कि मानव इतना मूल्यवान चीज़ है, है ना, तो मानव प्रजाति इतनी मूल्यवान चीज़ है, उसके बिहाफ पे अगर देखा जाए तो इंसान जो है, इंसान जो है वो पहली नज़र में देखा जाए तो ऐसा है कि जितना इंसान के पास होता है उतना ही वो अपने आप को, अपने आप को संपन्न पाता है, है ना। अगर मैं इस लाइन को फिर से समझाऊं तो इसका मतलब है कि जब मानव जैसे बहुमूल्य साधन की बात होती है ना, तो आपको पहली नज़र में ऐसा लगेगा कि जितना जितना अधिक हमारे पास होता है ना, उतना ही अधिक हम अपने आप को संपन्न पाते हैं, ठीक है। अब देखिए, in some ways this is true, मतलब कुछ मायनों में ये बिल्कुल सही भी बात है कि अगर आपको लगता है ना कि आपके पास जितना अधिक है उतना ही आप कहते हैं कि हाँ मैं बहुत अच्छा हूँ, संपन्न हूँ, है ना। अब देखिए कि all things being equal, more people are likely to generate more inventions.
मोर, और आगे क्या है, more technological breakthroughs and more corporate profits, है ना। अब आगे से फिर से एक बार मिला के पढ़ते हैं क्या कहना चाह रहा है कि all things being equal, more people are likely to generate more invention, more technology breakthroughs and more corporate profits. इसका मतलब क्या है कि जब सभी लोग समान होते हैं ना, जब सभी लोग समान होते हैं तो, तो इससे क्या होता है कि अधिक से अधिक लोग जो हैं आविष्कार करने की संभावना उसमें बढ़ जाती है ना, लोगों की संभावनाएँ जो हैं बढ़ जाती है। और फिर क्या लिखा है कि मोर टेक्नोलॉजिकल ब्रेक थ्रू, यानी कि जो टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ती है, उसमें बहुत सारा विस्तार आता है, है ना। और साथ ही जो कॉरपोरेट वर्ल्ड है उसमें बहुत ज़्यादा मुनाफा भी होता है। अब but taken as a whole most ecologists are convinced that the world is already over populated. But यानी कि लेकिन ये सब होने के बावजूद भी अगर पू-, ए, मतलब एक तरीके से, न, पूरा मायना देखा जाए, पूरे मायने में अगर हम बात करें तो हम ये कह सकते हैं कि बहुत सारे इकोलॉजिस्ट जो हैं वो कहते हैं, वो हमें समझाते हैं the world is already over populated, यानी कि दुनिया जो है पूरी तरीके से आबादी से, आबादी यहाँ की मतलब बढ़े जा रही है यहाँ पे, इसी बात पर वो भी जोर देते हैं। ठीक है, तीसरे संदर्भ, तीसरा टॉपिक क्या है, human population can not continue to grow indefinitely for the simple reason that the world itself is finite. देखिए, human population can not continue to grow indefinitely for the simple reason, इसका मतलब है, मतलब इसके कहने का मतलब है कि जो मानव का जो, अ, जनसंख्या है वो हमेशा बढ़ती नहीं रह सकती है, मतलब वो बढ़ती नहीं रहेगी। क्यों? That the world itself is finite. इसका सिंपल रीज़न ये है कि जो हमारा दुनिया है वो निश्चित है, है ना। अब more people will need even more food than they need now. अब देखिए, ज़्यादा लोग होंगे तो क्या होगा कि उनके लिए जो भोजन की आवश्यकता होगी वो अभी की तुलना में और भी ज़्यादा ज़रूरत होगी। एंड देयरफॉर, और इस वजह से क्या होगा, the process of deforestation will continue so that eventually wild trees will vanish. कहने का मतलब क्या है, जब ज़्यादा लोग होंगे तो ज़्यादा भोजन की आवश्यकता होगी जब अभी से अभी के मा-, अभी के तुलना में, और इस वजह से हमें ज़्यादा डिफॉरेस्टेशन करनी पड़ेगी। डिफॉरेस्टेशन का मतलब हमें पेड़ पौधे हमें काटने पड़ेंगे। इससे क्या होगा, जाहिर सी बात है जो जंगलों के पेड़ हैं वो वहाँ से ख़त्म होने लगे, वैनिश मतलब ख़त्म हो जाना होगा, तो उनका अस्तित्व ही ख़त्म होने लगेगा। इसी को तो कहा जा रहा है कि जितने लोग आएंगे, too many people too few trees, यानी कि जितने ही लोग ज़्यादा बढ़ेंगे उतने ही पेड़ों की संख्या कम होती जाएगी। इसी बात पे चोट करना चाहता था लेखक। अब आगे पढ़ते हैं। With more people both town and country, नहीं सॉरी ये लाइन रह गया।
कि as the population goes up, जैसे ही पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या बढ़ेगी, so does pollution of river, lakes, air, drinking water and soil. मतलब क्या है, जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ेगी उसी तरीके से रिवर, नदियाँ, जो लेक्स हैं, झील, हवा, पानी, पीने का पानी और जो मिट्टी है, इन सब की पॉल्यूशन भी बढ़ेगी। यानी कि इसमें जो हमारा प्रदूषण है, इन, इनका जो प्रदूषण होता है वो भी बढ़ेगा, क्योंकि ज़्यादा लोग होंगे तो वो ज़्यादा पॉल्यूट करेंगे, ठीक है। With more people both town and country become more crowded. सीधी सी बात है, क्राउड मतलब भीड़ लगना, कि जितने लोग बढ़ेंगे इससे क्या होगा कि टाउन और कंट्री यानी कि जो शहर हैं और जो हमारे देश है, इसमें क्या होगा, जो जनसंख्या है बढ़ते जाएगा और इससे भीड़ बढ़ते जाएगी। अब the quality of life and the value we place on human life will continue to erode. यानी कि क्या होगा, the quality of life, life का जो जीवन का रहन सहन है, है ना, मतलब जो हमारे जीवन का क्वालिटी है, यानी कि यानी कि कहते हैं ना कोटि या फिर उत्कृष्टता, मतलब कितना अच्छा कोई चीज़ है। तो the quality of life, life की जो क्वालिटी है and the value we place on human life, जो मानव जाति पे हम जो कहते हैं कि इतनी इसकी वैल्यू है, है ना, will continue to erode. Erode मतलब ख़त्म होना एक तरीके से, वो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, ख़त्म होने लगा। क्यों? क्योंकि पॉल्यूशन, पॉपुलेशन जो है यानी जनसंख्या है वो बढ़ने लगी है। When the population is stable, जब पॉपुलेशन जो है हमारी जनसंख्या जो है सामान्य हो जाएगी, increases in such thing as food production, number of physicians or hospitals are often tantamount to improved quality of life. तो इसका कहने का मतलब है जब जो जनसंख्या है वो स्थिर रहती है, उससे क्या होता है, जो खाद्य पदार्थ होते हैं उनकी मतलब उनमें वृद्धि होने लगती है, है ना। नंबर ऑफ फिजिशियंस और hospitals are often tantamount to improved of of life. देखिए टेंटामाउंट का मतलब होता है इक्विवेलेंट, मतलब बराबर, यानी कि जब ये ऐसा होगा तो जो फिजिशियन यानी डॉक्टरों और हॉस्पिटलों की जो संख्या है वो भी जो लाइफ है, जीवन की जो गुणवत्ता है उसको इम्प्रूव करने के लिए बराबर बराबर हिस्से में काम करेगी। But such increases often fail to keep pace with population growth. जाहिर सी बात है जैसे ही पॉपुलेशन बढ़ेगा तो जो भी ये जनसंख्या बढ़ रही है इसकी वजह से क्या होगा, जो हॉस्पिटल्स, जो भी हम चीज़ें हमने अभी डिस्कस करी जो पर्याप्त मात्रा में पहले मिल रही थी वो सबको पूरी तरीके से नहीं प्राप्त होगी, और इस वजह से जो हमारा पॉपुलेशन ग्रोथ है, पॉपुलेशन के जो बढ़ने की गति है, ये हमें सब चीज़ों पे अफेक्ट करेगी, है ना। Higher population density is also likely to exacerbate crime, ethnic conflicts and warfare.
देखिए इस लाइन का मतलब है कि higher population density is also likely to exacerbate crime, ethnic conflicts and warfare. मतलब पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से ये सारी चीज़ें भी हो सकती हैं, जो क्राइम रेट है, है ना, ये भी बढ़ सकता है। जो एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स हैं यानी कि धर्म के मामले में जो वाद विवाद होते हैं वो भी बढ़ सकते हैं। वॉरफेयर हैं यानी कि युद्ध हो सकता है। तो ये इन ये सारी चीज़ें हो सकती हैं पॉपुलेशन के वृद्धि होने पे, यानी कि जनसंख्या की वृद्धि होने पे। अब हम बात करते हैं चौथे नंबर टॉपिक के। The American government, to take another example, estimates that some 60,000 Americans die each year from respiratory diseases which are in turn caused by human-made pollution. मतलब कहने का मतलब है कि जो अमेरिकन गवर्नमेंट है वो एक एग्जाम्पल के तौर पर बताती है, उन्होंने एक आंकड़ा तैयार किया है कि अप्रॉक्स मतलब लगभग साठ हज़ार अमेरिकन जो हैं हर साल रेस्पिरेटरी डिजीज़ यानी कि सांसों की प्रॉब्लम, समस्या से, बीमारी से वो मरते हैं, है ना, जो कि एक तरीके से कारण क्या है उसका, पॉल्यूशन, प्रदूषण की वजह से अमेरिका में यहाँ पे साठ हज़ार लोग हर साल मरते हैं, है ना, सांसों की प्रॉब्लम से। 14 Americans die each day of asthma aggravated by air pollution, 3 times the incidence of just 20 years ago. देखिए एक तरीके से तुलना करके बताया जा रहा है कि जितनी मृत्यु जो 20 साल पहले होती थी उसके तुलना में जो फोर एक दिन में 14 अमेरिकन अस्थमा की वजह से, एयर पॉल्यूशन की वजह से कह सकते हैं, तो मरते हैं, यानी कि जो कि 3 गुना है। 20 साल के 20 साल पहले की अगर तुलना करें तो 20 साल पहले के मुकाबले 3 गुना बढ़ चुका है ये, क्योंकि 14 अमेरिकन आज एक दिन में मरते हैं अस्थमा की वजह से अमेरिका में, है ना। तो needless to say the situation in cities like Los Angeles, Kathmandu, Mexico and Shanghai is even worse. मतलब इन सारे शहरों में सिचुएशन और भी बदतर है। In all these cases, the situation could be considerably improved by controlling pollution and population. कहने का मतलब ये है कि जितनी सारी शहरों की बात जो करी हमने, यहाँ पे सिचुएशन यानी कि परिदृश्य को, यानी कि जो वहाँ पे जो स्थिति बनी हुई है उसको अगर सुधारना है ना, इम्प्रूव करना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, पॉल्यूशन यानी प्रदूषण और जो जनसंख्या है उसको कम करना होगा, उसको कंट्रोल करना होगा, है ना। अब देखिए पांचवा टॉपिक में क्या लिखते हैं, Moreover, the world, as we have seen, faces such frightening problems as desertification, depletion of non-renewable resources, for example, petrol, natural gas, helium, acid rain, loss of wild species, ozone layer depletion and the greenhouse effect. देखिए कहने का मतलब क्या है कि दुनिया में बहुत सारी चीज़ें हमने झेली हैं, मतलब बहुत सारे क्या कहते हैं प्रॉब्लम्स आई हैं, जैसे कि किस किस तरीके के प्रॉब्लम्स है, फ्राइटनिंग मतलब भयावह, डराने वाले प्रॉब्लम्स आए हैं, किस तरीके के डिसर्टिफिकेशन।
डिसर्टिफिकेशन का मतलब एक तरीके से मतलब रेगिस्तान में बदल जाना, इतना मतलब विलुप्त के कगार पे जा रहे हैं हम लोग की, है ना। डिसर्टिफिकेशन मतलब रेगिस्तान में बदलना। Depletion of non renewable energy resources, जो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज हैं, जो कि आप मतलब नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज उन्हें कहते हैं जिसका खपत करने के बाद उसको हम दोबारा फिर से नहीं बना सकते, है ना, उनको नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज कहते हैं। तो उसका ख़त्म हो जाना, उनका पतन होना, है ना। एसिड रेन जो हम बोलते हैं, अम्ल वर्षा बोलते हैं, है ना। लॉस ऑफ वाइल्ड स्पेसीज, जो जंगली जीव जीव हैं उनका हमारे हमारे मतलब ज़िंदगी से उनका दूर जाना, है ना। ओजोन लेयर डिप्लीशन, जो ओजोन की परत में जो छेद हो रहा है इसका होना, और ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से, है ना। तो ये सारी इस तरीके के बहुत सारे हम भयावह परिदृश्य देख सकते हैं इसकी वजह से, है ना। हमने देखा भी है ऐसा। A United Nation 1993 document puts it this way, population size and rates of growth are key element in environmental change. अब ध्यान दीजिए कि ये कह रहा है कि एक United Nation 1993 document puts it this way, मतलब यूनाइटेड नेशन ने एक बार उन्नीस सौ तिरानवे में एक डॉक्यूमेंट के थ्रू ये बताया था कि जो पॉपुलेशन का साइज़ है और वो रेट्स ऑफ ग्रोथ है, इन्हीं के वजह से क्या होता है, हमारे जलवायु में चेंज होता है। जो कि ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी ना कि ये जो हमारा क्या कहते हैं रेगिस्तान में बदल जाना, नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज ख़त्म हो जाना, अम्ल वर्षा होना, ये सारी चीज़ें किसकी वजह से हो रही है कि जो मेन रीज़न है वो है हमारा इन्वायरमेंटल चेंज, यानी कि जलवायु में परिवर्तन। At any level of development increase population increase energy use. जाहिर सी बात है किसी भी लेवल पर हम बात करें विकास की, तो ये ऐसा जाहिर सी बात है कि जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी, यानी कि जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ेगी, वैसे वैसे जो ऊर्जा है उसको ख़त्म करने का रेट जो है वो भी बढ़ेगा, उसी रेट से बढ़ेगा, यूज़ करेंगे लोग। Resources consumption and environmental stress, और जो रिसोर्स है हमारे पास, स्रोत हैं बहुत सारी चीज़ों के, वो वैसे ही उसकी खपत बढ़ेगी और साथ साथ इन्वायरमेंट पे यानी कि हमारे पर्यावरण पे बहुत ही ज़्यादा प्रेशर भी पड़ेगा, ठीक है। So the more people the world has, the more severe this problems are likely to become. जितनी सारे हमने प्रॉब्लम्स की बात करी, ये प्रॉब्लम्स उतनी ही आएंगी जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ता ही जाएगा, ठीक है। अब देखिए छठे नंबर में क्या बोलता है कि thus large and rapidly growing population make decisive contribution to all environmental problem. जाहिर सी बात है कि जितने ज़्यादा फिर से वही बात बोली जा रही है कि जितना तेज़ी से और जितना ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ेगा उतनी ही हमारे जो इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स है वो बढ़ती जाएंगी, है ना। In the long run efforts to save the biosphere depends in part on our species ability to roll back its number. इसका मतलब है कि लंबे समय में बायोस्फीयर को बचाने के जो प्रयास है ना, ये जो प्रयास है वो डिपेंड करता है कि अगर हम अपने प्राणी, अब अगर हम प्राणी, अगर हमारे जो पॉपुलेशन है, जनसंख्या की जो आ, संख्या है, अगर हम उसको कम करते हैं तो ये एक तरीके से कह सकते हैं बायोस्फीयर हमारा बच सकता है, है ना। Yet there is a bright side of this otherwise grim tale. History and common sense tell us that we can control population growth. फिर भी देखा जाए तो इस जो विकट परिस्थिति है इसका एक आ, अच्छा कह सकते हैं कि इसका एक सुखद पक्ष भी है। वो क्या है वो बताते हैं अभी कि जो इतिहास है, हिस्ट्री है और हमारे जो सामान्य सेंस है, है ना, सेंस मतलब बुद्धि, यानी कि जो इतिहास है और सामान्य बुद्धि हमारी जो है ना, वो हमें बताती है कि हम लोग पॉपुलेशन के ग्रोथ को रोक भी सकते हैं, है ना। The German and Swedish population, for example, defy world trends and are actually declining. मतलब इसका है कि एग्जाम्पल के तौर पर हम ले सकते हैं जो जर्मन और स्वीडिश की पॉपुलेशन है वो क्या कर रहे हैं, वो इस चुनौती को स्वीकार कर रहे हैं और उन्होंने बहुत सारे तकनीक अपनाए हैं जिससे उन्होंने पॉपुलेशन ग्रोथ को कई हद तक रोका भी है। In such overpopulated countries like China, Thailand and Egypt, the rate of population growth has slowed down remarkably. मतलब इन सारे कंट्रीज़ में, इन सारे देशों में, चाइना, थाईलैंड और इजिप्ट में पॉपुलेशन का ग्रोथ है, जो रेट है वो धीरे भी हुआ है, मतलब कम हुआ है। Thanks to concerted government action. वहाँ पे जो जो सरकार है वो इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा ध्यान देती है। How do this countries manage to reverse और स्लो डाउन पॉपुलेशन ग्रोथ। आखिर ये जो देश हैं वो कैसे इन अपने पॉपुलेशन ग्रोथ को कम कर रहे हैं, आइए देखते हैं। Many factors account for this. जो बहुत सारे फैक्टर्स हैं इसके लिए, कौन कौन से फैक्टर्स जिम्मेदार हैं, है ना। Modernisation, literacy, media campaign, readily available family planning and contraceptives, equal economic, educational and legal opportunities for women. देखिए इतनी सारी चीज़ें जो गवर्नमेंट है वहाँ की, इन सारे कंट्रीज़ की, वो सबको इस सब चीज़ इन सब चीज़ों को मुहैया करा रही है। क्या कर रही है, मॉडर्नाइजेशन हो रहा है वहाँ पे, वहाँ पे साक्षरता दर बढ़ रहा है। जो मीडिया यानी कि मीडिया के थ्रू बहुत सारे अभियान चलाए जाते हैं लोगों को जागरूक करने के लिए, बहुत सारी चीज़ें फैमिली प्लानिंग के लिए जो भी चीज़ें हैं वो सबके लिए प्रस्तुत की जाती है, सभी लोगों को पहुंचाया जाता है। Contraceptive, equal economic equal economic educational and legal opportunity for women, मतलब औरतों को भी उनका पूरा हक दिया जाता है और शिक्षा के संदर्भ में भी बहुत सारी चीज़ों में जागरूकता फैलाई जा रही है वहाँ पे। तो वो किसकी वजह से हो रहा है, वहाँ की सरकार ऐसा करती है। Human beings does know how to control their number, और इस वजह से क्या होता है, वहाँ के लोग जो हैं पता चल जा उनको पता चलता है कि कैसे वो अपनी जनसंख्या को कंट्रोल कर सकते हैं, रोकथाम कर सकते हैं। What they have been lacking so far is the resolve to make use of this knowledge. अभी तक वो किस बात से पीछे रह रहे थे कि उन्हें ये पता नहीं था कि इस सब चीज़ों से कैसे पार पाना है, मतलब इन सब जानकारियों के बारे में उनको पता नहीं था, है ना, ताकि वो जो पॉपुलेशन ग्रोथ है उसको कम पर कर पाएँ। चलिए सेवेंथ पढ़ते हैं। Let us move to another long term problem, the state of the world's trees. अब बात क्या है कि अब हम देखने जा रहे हैं कि एक भी ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है कि विश्व की जो पेड़ पौधे हैं उनके बारे में जानेंगे, है ना। Owing Owing to rapid population growth, poverty and other factors, many third world people are forced to move into harvest, clear burn or cultivated tropical forests. देखिए, तेज़ी से बढ़ती जनसंख्या, गरीबी और दूसरे कारणों से दूसरे कारणों से क्या हुआ है कि जो दूसरे तीसरे दुनिया के जो लोग हैं वो हार्वेस्ट यानी कि खेती के तरफ बढ़ रहे हैं, है ना, कल्टिवेट और उसमें से क्या खेती कर रहे हैं, क्लियर कर रहे हैं, बर्न जला रहे हैं, साफ कर रहे हैं, जला रहे हैं और खेती कर रहे हैं, किसको? ट्रॉपिकल फॉरेस्ट को। जाहिर सी बात है जब वो गरीब हो गए हैं तो वो क्या करेंगे, रोजी रोटी के लिए क्या करेंगे, जंगलों का ही सहारा लेंगे, उनको जोत रहे हैं, उनको साफ कर रहे हैं, जला रहे हैं ताकि वो खेती कर पाएँ। दस पॉपुलेशन प्रेशर्स, पॉपुलेशन के प्रेशर की वजह से क्या हो रहा है, along with new technologies and the affluent lifestyle of some people exacerbate the problem of deforestation. यानी कि जैसे जैसे पॉपुलेशन का ग्रोथ हो रहा है उसका प्रेशर बढ़ते जा रहा है और जो नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं और साथ ही साथ जो आजकल के लोगों का रहन सहन जो बढ़ रहा है, चेंज हो रहा है, नया ट्रेडिशनल आ रहा है, इसकी वजह से क्या हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन यानी कि पेड़ पेड़ों की कटाई की समस्या बढ़ती जा रही है। एक country like Nepal has just so much arable land, है ना, मतलब नेपाल जैसे देश के लिए एरेबल का मतलब होता है फिट फॉर कल्टीवेशन, यानी कि खेती के लिए सही भूमि। तो उसके पास बहुत ज़्यादा एरेबल लैंड है। So as the population grows, वहाँ पे so as the population grows more and more people are forced to convert forest into farm lands. तो इसलिए वहाँ के लोग जो हैं, वहाँ की पॉपुलेशन तो बढ़ ही रही है, साथ साथ more and more people are forced, वहाँ के पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से क्या हो रहा है, जो बहुत सारे लोग हैं वो फॉरेस्ट यहाँ के जंगलों को क्या कर रहे हैं, फार्म लैंड में तब्दील कर रहे हैं। They must also cut down.